राधे राधे फ्रेंड्स, चलिए आज बनाते हैं कम तेल मसाले का बहुत ही स्वादिष्ट और चटपटा सा नाश्ता, जो कि खाने में तो टेस्टी और साथ में बनाने में भी बहुत ही आसान हो। तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए क्या करना है वो फटाफट से देख लेते हैं हम। सबसे पहले हमें कढ़ाई को गैस की फ्लेम पर मीडियम करके रख देना है। उसमें दो बड़े चम्मच तेल ऐड कर लेना है। एक चम्मच ज़ीरा ऐड करेंगे इसमें। एक हरी मिर्च बारीक काट करके हम ऐड कर लेंगे। जितना भी तीखा आप कम या ज़्यादा खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से मिर्च ऐड कर सकते हैं। इसी के साथ फ्रेंड्स हम इसमें एक प्याज बारीक काट करके ऐड करेंगे और चलाते हुए हल्का सा भुनेंगे। यहाँ ध्यान रखिएगा गैस की फ्लेम को हाई मत रखिएगा, मीडियम करके भुनेंगे तो प्याज जलेगा नहीं, अच्छे से भुनेगा भी। इसके बाद से एक टमाटर बारीक काट करके ऐड करेंगे और चलाते हुए हल्का सा इन्हें भून लेंगे। अब हमें क्या करना है, थोड़ी देर जब प्याज हल्का हल्का ब्राउन हो जाएगा तब हमें यहाँ पर कुछ चीज़ें ऐड करनी है। जैसे कि सबसे पहले उबले हुए आलू ऐड करने हैं। तो आलू लगभग यहाँ पर मैंने छः से सात उबले हुए आलू लिए हुए हैं। इसी के साथ मैंने इसमें मसाले कुछ ऐड किए हैं, जैसे कि एक चम्मच मैगी मसाला, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। अगर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर जो वो बहुत ज़्यादा तीखी नहीं होती है तो इसलिए आप इसमें आधा चम्मच ऐड कर सकते हैं। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो स्किप कर दीजिए। कलर के लिए हम इसमें वन एंड थर्ड टीस्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे। देखिए हमने बस बेसिक से मसाले डाले हैं जो कि घर में नॉर्मली सभी के मिल जाते हैं। अब हमें चलाते हुए इन्हें हल्का सा भुनना है। आप चाहें तो आलू को पहले से ही मैश करके ले सकते हैं या फिर मैंने इस तरह से डायरेक्ट डाल दिया, उसके बाद से मैंने इसे मैशर की हेल्प से कट किया हुआ और फिर मैंने इसे मैशर की हेल्प से इन्हें मैश कर लिया हुआ है। इस तरह से हम अच्छे से आलू को मैश कर लेंगे, इसमें कि इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ या गांठें ना रहे। मैशर की हेल्प से बहुत ही अच्छे से ये मैश हो जाता है और बिल्कुल इसमें आलू की गुठलियाँ वगैरह नहीं रहती हैं। तो इस तरह से हमारा आलू का मसाला जो है बन करके तैयार हो गया है हमारे नाश्ते के लिए। आप इसमें अपने मनपसंद के मसाले वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, मसाला बन करके तैयार हो गया। हम इसे निकाल लेंगे एक प्लेट या थाली में और फैला करके रख देंगे हल्का सा ठंडा होने के लिए। जब तक ये ठंडा होता है तब तक हम बाकी की और भी तैयारियाँ कर लेते हैं। इसी के साथ फ्रेंड्स मैं आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और हो सके तो फ्रेंड और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। इसके बाद से हमें क्या करना है, डेढ़ कप नाप करके पानी ले लेना है और उसमें हम डाल लेंगे स्वाद के अनुसार नमक और इसी के साथ हम इसमें आधा कप suji ऐड करेंगे। थोड़ी थोड़ी जैसे ही पानी में उबाल आ जाएगा तो हम थोड़ा थोड़ा suji डालते जाएंगे और तुरंत ही पलटे के हेल्प से मिक्स करते जाएंगे, जिससे कि इसमें गांठें या गुठलियाँ वगैरह ना बने। थोड़ी देर में जो है suji अच्छे से पक जाएगी, लगभग चार से पाँच मिनट तक अच्छे से चलाते हुए पकाएंगे और जब इस तरह से डो की तरह इकट्ठा होने लगेगी तो इसे एक थाली में हम निकाल करके रख देंगे ठंडा होने के लिए। यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि हमें suji को अच्छे से पका लेना है, suji हमारी कच्ची नहीं रहनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। अभी लीजिए हमने इसे रख दिया हुआ था थोड़ा सा ठंडा होने के लिए थाली में। तो जब भी आप इसे गूंथने जा रहे हो तो अच्छे से एक बार हाथों में और साथ में थाली में ऑयल लगा दीजिए। पहले से ही थाली में ऑयल लगा के रखिए, जिससे कि।
जिससे कि suji जो है वो थाली में चिपकेगी नहीं। जब इसका डो बना रहे हो उस वक्त अगर चिपक रही है तो थोड़ी सी थाली में फिर से ऑयल लगा दीजिए और हाथों में भी हल्का सा ऑयल लगा लीजिए। कोई भी आप घी, ऑयल जो भी खाना पसंद करते हैं वो यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर हम अपने हाथों की हेल्प से इसे मैश करेंगे और बिल्कुल एकदम सॉफ्ट आटे की तरह हम इसे गूँथ लेना है। लगभग तीन से चार मिनट तक अच्छे से मसल मसल कर इसे गूँथ लीजिएगा और लीजिए इसका एकदम डो बन करके तैयार हो गया है। एकदम सॉफ्ट नरम आटे के साथ डो बन करके रेडी हुआ है। अब हमें क्या करना है, हमें लेना है एक छोटा सा इस तरह का ढक्कन। अगर ढक्कन नहीं है तो आप कोई भी कट करने लायक कटोरी या गिलास का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे पास ढक्कन था तो मैंने ढक्कन ले लिया और इसमें अच्छे से ऑयल लगा दिया हुआ है। कटोरी है तो कटोरी ले लीजिए, उसके किनारों पर तेल लगा दीजिए। इसके बाद से मैंने क्या हुआ था कि एक छोटा सा डो ले लिया हुआ था suji का और इसमें रख करके इस तरह से दबा दिया हुआ है। अंदर की तरफ इसे हम अंदर की तरफ दबा देंगे। इसके बाद से हमें क्या करना है, चकले पर रख करके इस तरह से दबाना है। इससे क्या होगा कि ये सारा का सारा जो भी इसमें एक्स्ट्रा डो होगा वो निकल जाएगा और इस तरह से जब हम उसे घुमाएंगे तो ये सारा का सारा अच्छे से बिल्कुल गोल शेप में आ जाएगा ढक्कन के। अगर आपके पास ढक्कन नहीं है या फिर आप ढक्कन से नहीं कट करना चाहते हैं तो आप इसकी छोटी सी मोटी सी पूड़ी बेल लीजिए और फिर उसे कटोरी या फिर ग्लास से कट कर लीजिए। तो इस तरह से आपको बिल्कुल गोल शेप मिल जाएगी। तो इस गोल शेप को हम एक साइड में रख देंगे। सेम प्रोसेस के साथ सभी को बना करके हम तैयार कर लेंगे। तो मैंने दूसरे वाले को भी सेम ढक्कन में रखा और इस तरह से दबा दिया। जो भी एक्स्ट्रा suji था उसमें वो निकल गया है। बाकी का किनारे का जो पोर्शन बचा हुआ है उसे हम निकाल करके अपनी अगली नेक्स्ट वाली जो बनाएंगे गोल शेप देंगे जिसे उस शेप के लिए हम रख देंगे। तो इस तरह से हमने सभी को बना करके तैयार कर लिया हुआ है। मैंने टोटल यहाँ पर छः से सात पीसेस बनाए हुए थे, जिसमें से मुझे छः का इस्तेमाल किया हुआ था, एक का मैंने दूसरा कुछ बना लिया हुआ है। फिर हमें क्या करना है, जो हमने आलू का मसाला तैयार किया हुआ वो ले लेंगे और इसकी एक छोटी सी इस तरह से टिक्की बनाएंगे। बना करके हमने जो अपनी छोटी छोटी गोल गोल से शेप्स बनाए हुए हैं उनके ऊपर रखेंगे और इस तरह से आलू के मसाले को थपथपा देंगे, जिससे कि आलू का मसाला जो है वो suji के इस डो में अच्छी तरीके से चिपक जाएगा। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर दूसरे वाले को लेना है और ऊपर से इस तरह से दबा देना है। उंगली की हेल्प से इस तरह से अंदर की तरफ मसाले को दबाएंगे, जिससे कि मसाला जो है इसकी शेप में भी आ जाएगा और अच्छे से यहाँ पर सेट भी हो जाएगा। देख रहे हैं आप सभी, अच्छे से बिल्कुल आलू का मसाला अंदर की तरफ सेट हो गया है। अब हमें क्या करना है, एक चाकू ले लेना है। सेम प्रोसेस के साथ पहले सभी को बना करके रख लेंगे। एक चाकू लेंगे, इस पर दो पीछे की तरफ इस तरह से पहले ऑयल लगा देंगे, घी ऑयल कुछ भी आप लगा सकते हैं। इसके बाद से हल्के हल्के हाथों से इस तरह से यहाँ पर दबाएंगे, जिससे कि इस पर निशान पड़ जाएंगे और इस तरह से नाश्ता जो है देखने में काफ़ी खूबसूरत लगेगा। जब इस तरह से नाश्ता जो है चिपकने लगेगा चाकू में तो फिर हल्का सा ऑयल लगा लीजिएगा और फिर इस तरह से शेप दे लीजिएगा। यहाँ पर मैं आप लोग को दिखा देती हूँ कि देखो कितनी सुंदर सा शेप बन करके आया है। जैसे हम ग्रिल पे सेकते हैं ना, उस तरह से बिल्कुल इसमें शेप आया हुआ है। बस इसी तरीके से हम सभी नाश्तों को आगे और पीछे दोनों तरफ से निशान बना लेंगे और रख देंगे। इस तरह से नाश्ता देखने में तो सुंदर लगेगा ही, साथ में खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगेगा। तो अभी जब भी आपको कुछ नया और झटपट से बिना तेल में कुछ ट्राई करने का मन करे तो इस रेसिपी को ट्राई कर लीजिएगा और कम मेहनत के साथ तो ये बन करके तैयार ही हो जाएगा। तो अब हमें क्या करना है, गैस की फ्लेम पर तवा रख देना है। मीडियम रखिएगा गैस की फ्लेम को और थोड़ा सा तेल लगा करके हम तवे को सेक लेंगे।
थोड़ी थोड़ी दूरी पर हम सभी नाश्तों को यहाँ पर रख देंगे और इसे गैस की फ्लेम को मीडियम रख करके थोड़ी देर सेक लेंगे। फिर इसके ऊपर की तरफ हम हल्का सा ऑयल लगा देंगे या घी लगा दीजिएगा। इसके बाद से जैसे ही नीचे से नाश्ता हल्का हल्का सिक जाएगा, इसके बाद से हमें नाश्ते को पलट देना है। यहाँ पर हमें बिल्कुल भी नाश्ते को पकाना नहीं है क्योंकि हमारा नाश्ता ऑलरेडी पका हुआ है, आलू का मसाला अच्छे से पका हुआ है, हमने जो suji पकाई है वो भी बिल्कुल अच्छी तरीके से पका ली हुई है। तो बस हमें हल्का हल्का से सेक लेना है जिससे कि नाश्ता गर्म हो जाए और थोड़ी सी इसमें क्रंचीनेस आ जाए। आप चाहें तो इस नाश्ते को फ्राई करके भी बना सकते हैं। दो बड़े चम्मच तेल में इसे अच्छे से उलट पलट करके सेक लीजिए जिससे कि नाश्ता बिल्कुल कुरकुरा और क्रंची हो जाएगा। और इस तरीके से नाश्ते को हम उलट पलट करते हुए दोनों तरफ से सेक लेंगे। और लीजिए फ्रेंड्स, हमारा नाश्ता जो है झटपट से बन करके तैयार हो गया है, टेस्टी डिलीशियस सा। मैंने इसे सर्व किया था गर्मा गर्म टमाटो सॉस के साथ। आप इसे बच्चों को टिफिन बॉक्स में भी दे सकते हैं, कुछ टेस्टी और हेल्दी स्टफिंग में इस्तेमाल करके इस तरह से झटपट से बना लीजिए, इंजॉय कीजिए फ्रेंड्स। कैसी लगी आज की आपको मेरी ये रेसिपी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.